Hey guys, welcome back to my channel Happy Hours. तो कैसे हैं आप लोग? जैसे कि दिवाली का फेस्टिवल आने ही वाला है और सभी लोगों ने मोस्टली तैयारियां शुरू कर दी होगी दिवाली की ज़ोरों शोरों से। तो दिवाली की सफाई और डेकोरेशन के बाद जो नेक्स्ट ख्याल हमें आता है वो आता है मिठाइयों का। तो मिठाई हम क्या बनाएं ऐसे जो बहुत कम बजट में भी हो और बहुत ही जल्दी भी बन जाए और बहुत कम इंग्रेडिएंट्स के साथ बन के तैयार हो जाए। तो आज की रेसिपी मैं आपके लिए लेके आई हूँ मैं ये बढ़िया सी मिठाई जिसे हम बनाने वाले हैं बिना मावा के, बिना दूध के, एकदम हलवाई स्टाइल वाली ये बर्फ़ी हम घर पर बनाने वाले हैं। तो रेसिपी शुरू करने से पहले अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें और बेल बटन दबाना बिल्कुल ना भूलें, जिससे आगे आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशंस आपको मिलते रहें। तो ये बढ़िया सी बादाम वाली बर्फ़ी बनाने के लिए मैंने यहाँ पे लिया है एक चौथाई कप देसी घी। तो घी जो है अच्छे से मेल्ट हो गया है। अब हमने क्या करना है, गैस की फ्लेम को बिल्कुल लो कर देना है और अब हम इसमें ऐड करेंगे मैदा। तो ये एक कप से थोड़ा सा कम है, पूरा फुल एक कप भरकर नहीं लिया है मैंने। जी हाँ, आज हम ये मिठाई मैदा से बनाने वाले हैं। तो जो हलवाई होते हैं वो भी ये बर्फ़ियाँ जो बनाते हैं उसमें मैदा का ही यूज़ करते हैं और हमको लगता है वो मावा है। मैदा ऐड करने के बाद अब आपने क्या करना है, इसको लगातार चलाना है और हमने यहाँ पे गैस की फ्लेम को लो किया हुआ है। आप इसको लो टू मीडियम फ्लेम पे ही भूनें। और अब हमने इस मैदा को इस घी के साथ बहुत अच्छे से भून लेना है। आपने इसको डार्क नहीं करना है कलर में, पर इतना भून लेना है जब इसमें अच्छा सा ग्रीस आ जाए और ये मैदा जो है बहुत अच्छे से भुन जाए। आप देखिएगा जब ये मैदा बहुत अच्छे से भुन जाएगी और इसमें से ऑयल जो होगा, घी जो है वो रिलीज़ होने लगेगा, तो आप देखना ये आपको बिल्कुल ऐसा लगेगा जैसे कि मावा। और आपने इसको अच्छे से भून लेना है। और देखिए जिस तरह से मैं इन लम्ब्स को भी फोड़ फोड़ के अच्छे से इसको भून रही हूँ, इसको अच्छे से प्रेस करते रहें ताकि जो कोई भी इसमें कच्चा दाना ना बचे। और इसी तरह आपने लगातार चलाते हुए छः से सात मिनट के लिए इसको लो टू मीडियम फ्लेम पे भून लेना है। तो तीन से चार मिनट मुझे इस मैदा को भूनते हुए हो गया है लो टू मीडियम फ्लेम पे। और देखिए ये मैदा का कलर जो है थोड़ा सा चेंज हो गया है, लाइट येलो हो गया है। अभी हम इसको दो मिनट के लिए और भून लेंगे क्योंकि इसमें से घी अभी जो है अच्छे से रिलीज़ नहीं हुआ है। तो देखिए दो मिनट बाद जो है इस मैदा में से घी रिलीज़ होना स्टार्ट हो गया है और देखिए कैसे एकदम मावे की तरह ये भुन के तैयार हो गई है। स्मेल भी इसकी बहुत ही बढ़िया आ रही है, एकदम मावे की तरह। तो ये मैदा जो है बिल्कुल अच्छे से भुन गया है। अब हमने इसको और नहीं भूनना है, गैस की फ्लेम को हमने बंद कर देना है और इसको हम निकाल लेते हैं एक दूसरे बर्तन में। याद रहे आपको इसका कलर इससे डार्क नहीं करना है, इतना ही लाइट येलो कलर हमने इसका करना है। तो ये हो गया है रेडी और इसको निकाल रहे हैं हम दूसरे बर्तन में।
तो सेम कढ़ाई में ही मैं ऐड कर रही हूँ आधा कप चीनी। तो अब हम बर्फ़ी के लिए बनाने जा रहे हैं चाशनी। तो आधा कप चीनी मैंने यहाँ पे लिया है, तो मैं उसमें ऐड कर रही हूँ आधा कप का आधा यानी कि एक चौथाई कप पानी। तो सबसे पहले हमने चीनी को मेल्ट कर लेना है पानी में। तो जब तक ये चीनी अच्छे से इस पानी में घुल नहीं जाती तब तक हमने इसको पका लेना है। तो अब चीनी जो है देखिए वो अच्छे से घुल गई है। मैं गैस की फ्लेम को अब कर रही हूँ बिल्कुल लो। और अब इसमें मैं ऐड कर रही हूँ आधा चम्मच इलायची पाउडर। अगर आपके पास इलायची पाउडर ना हो तो आप पाँच से छः इलायचियों को कूट लीजिए दानों को निकाल के और उसको इसमें ऐड कर दीजिए। और अब हमने इसको थोड़ा सा मिक्स कर लेना है। इलायची पाउडर को अगर आप चाशनी में डालेंगे तो इसका फ्लेवर और भी बढ़िया आएगा। तो इलायची पाउडर डालने के बाद चाशनी को हम एक मिनट के लिए इसी तरह से पका लेंगे। तो ये एक मिनट के लिए हमने इसको पका लिया है और बहुत ही अच्छा इलायची का फ्लेवर इसमें आ रहा है। तो नेक्स्ट इंग्रेडिएंट में अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ एक चौथाई कप मिल्क पाउडर। इससे मिठाई में एकदम मावे वाला टेस्ट आएगा, बहुत ही बढ़िया। तो मिल्क पाउडर ऐड करने के बाद इसको बढ़िया से हमने मिक्स कर लेना है। गैस की फ्लेम को बिल्कुल लो पे मैंने यहाँ किया हुआ है ताकि चाशनी एकदम से गाढ़ी ना हो जाए। तो अब हमने इसको बहुत अच्छे से मिक्स कर लेना है और इनको लम्स को जो है हमने बहुत अच्छे से मिक्स करना है, इसमें लम्स को बनने नहीं देना है। तो ये देखिए इस तरह से, जिस तरह से मैं इनको प्रेस करते हुए अच्छे से मिक्स कर रही हूँ और देखिए ये मिल्क पाउडर बहुत अच्छे से मिक्स हो गया है। तो इसको लगातार चलाते रहें ताकि ये नीचे लगे नहीं। तो अब इसमें ऐड कर रहे हैं ये मैदा जो हमने भून के रखा हुआ था, उस सारे मैदा को हमने इसमें डाल देना है। तो भुना हुआ मैदा इसमें ऐड करने के बाद हमने इसको भी अच्छे से मिक्स कर लेना है इस सारे घोल में। तो लगातार चलाते रहें, गैस की फ्लेम को बिल्कुल हमने लो पे ही किया हुआ है। अगर आप इसको हाई या मीडियम फ्लेम पे बनाएंगे तो ये एकदम से गाढ़ा हो जाएगा। तो आपने इसको अब लगातार चलाते रहना है, बिल्कुल भी हाथ को रोकना नहीं है ताकि ये लगे नहीं और बहुत अच्छे से ये सारी चाशनी वाला जो घोल है इसमें मिक्स हो जाए। तो देखिए थोड़ी देर में ही ये अच्छी थिकनेस इसमें आनी स्टार्ट हो गई है। और अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ केसर मिल्क। मैंने इसमें थोड़ा सा येलो फूड कलर भी ऐड किया है ताकि इसमें बहुत ही बढ़िया कलर भी आ जाए। तो केसर मिल्क में मैंने थोड़ा सा यहाँ पे येलो फूड कलर ऐड किया है। अगर आप चाहें तो कोई और कलर भी आप यूज़ कर सकते हैं और अगर आपके पास केसर नहीं है तो आप इसको केवल इलायची से भी बना सकते हैं। तो इसको मिक्स कर लेने के बाद मैं यहाँ पे बारीक कटे हुए बादाम ऐड कर रही हूँ। दस से बारह बादाम को मैंने यहाँ पे बारीक कट करके लिया है। अगर आप चाहें तो आप अपनी पसंद के यहाँ पे ड्राई फ्रूट्स इसमें ऐड कर सकते हैं। अब इन बादाम को भी हमने अच्छे से इसमें मिक्स कर लेना है और एक मिनट के लिए इसी तरह लगातार चलाते हुए थोड़ा सा इसको पका लेना है। तो ये जो मिक्सचर है बिल्कुल सेट होने के लिए तैयार है और बहुत अच्छे से बनके ये बिल्कुल रेडी हो गया है। तो ये हो गया है रेडी। अब हमने इसको और नहीं पकाना है और गैस की फ्लेम को हमने कर देना है बंद।
तो बर्फ़ी को सेट करने के लिए मैंने एक प्लेट में जो घी को अच्छे से लगा लिया है, बहुत अच्छे से इसको ग्रीस कर लिया है। और अब हमने क्या करना है, ये मिठाई वाला मिक्सचर हम इसमें ऐड करेंगे और एक स्पून की मदद से इसको हमने अच्छे से स्प्रेड कर लेना है। तो जितना पतला या मोटा आप इस बर्फ़ी को बनाना चाहते हैं उतने ही साइज़ में आप इसको अच्छे से स्प्रेड कर लें। तो इस बर्फ़ी के मिक्सचर को मैंने इस प्लेट पर बहुत अच्छे से स्प्रेड कर लिया है। अब हमने इसको सेट होने के लिए छोड़ देना है आधे से एक घंटे के लिए। तो देखिए एक घंटे बाद ये बर्फ़ी जो है बिल्कुल सेट हो गई है। अब मैं क्या कर रही हूँ, इसमें ये मेरे पास चांदी का वर्क रखा हुआ था तो इसको मैं इस पे लगा रही हूँ। अगर आपके पास हो तो आप यूज़ करिए, अगर नहीं हो तो आप इसको स्किप भी कर सकते हैं। बस इससे क्या होगा, थोड़ा सा देखने में जो होता है बर्फ़ी बहुत सुंदर लगती है, एकदम मार्केट जैसी। तो इसको मैं यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ। तो ये चांदी का वर्क जो है मैंने इस पे लगा लिया है। अब हम इसको करेंगे पीसेस में कट। तो एक नाइफ़ की मदद से मैं इसको पीसेस में कट कर रही हूँ। आप इसको अपनी मनपसंद शेप में भी कट कर सकते हैं। इस बर्फ़ी का टेस्ट बिल्कुल आपको वैसा ही लगने वाला है जैसे कि आप मार्केट से हलवाई के यहाँ से ख़रीद के लेके आते हैं। इसको खाने वाला बिल्कुल भी नहीं बता सकता आपको कि ये मैदा से आपने बनाई है। तो एकदम इसका मावे जैसा ही टेस्ट आता है। तो इसको मैं अब कर रही हूँ स्क्वायर पीसेस में कट। तो ये बर्फ़ियों को मैंने बिल्कुल कट कर लिया है। अब मैं आपको निकाल के दिखाती हूँ एक पीस को। तो देखिए कितनी बढ़िया ये देखने में बर्फ़ी लग रही है ना, एकदम मार्केट जैसी ये बर्फ़ी हमने बना के तैयार करी है। तो इस दिवाली के फेस्टिवल में जब इतने सारे मेहमान घर पर आने हों तो सस्ते में बनाइए एकदम बढ़िया मिठाई जो कि सबको पसंद आएगी। तो इस रेसिपी को ज़रूर एक बार ट्राई करें। तो अगर आपको मेरी ये बादाम वाली बर्फ़ी की रेसिपी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी है। तो आगे मैं आपके लिए और भी बहुत ही बढ़िया बढ़िया दिवाली की रेसिपी लेके आने वाली हूँ और कुछ आइडियाज़ भी ऐसे लेके आने वाली हूँ जो कि आपको होम डेकोरेशंस में बहुत हेल्प करेंगे। तो उसके लिए अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें और बेल बटन दबाना बिल्कुल ना भूलें ताकि आगे आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशंस आपको सबसे पहले मिल सके। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट टाइम Happy Hours में नई रेसिपी के साथ।